अस्सलाम वालेकुम। तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम लोग urdu shayri के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट को एकदम बेहतरीन ढंग से समझने वाले हैं। जी हाँ, urdu shayri के बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, मतलब इसके बगैर समझिए कि urdu shayri आप समझ ही नहीं सकते, पढ़ ही नहीं सकते हैं। ये हर एग्ज़ाम के लिए इम्पॉर्टेंट है, चाहे आप टेंथ में हो, ट्वेल्थ में हो या फिर ग्रेजुएशन में हो। ग्रेजुएशन में तो इसके बिना आप लोग का काम नहीं चलने वाला है। अगर urdu shayri के ये इंपॉर्टेंट टॉपिक अगर आप लोगों को नहीं पता है, नहीं जानते हैं, then आप लोगों का urdu shayri में ग्रेजुएशन में अगर आप लोग हैं और ग्रेजुएशन में उर्दू सब्जेक्ट लिए हैं, इसके बगैर आप लोगों का काम नहीं चलने वाला है, समझ ही में नहीं आएगा। और प्लस आगे चलकर अगर आप लोग एंट्रेंस या फिर कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं, वहाँ पर ये काफ़ी इंपॉर्टेंट, काफ़ी हेल्पफुल होगा आप लोगों के लिए। तो चाहे आप जिस भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो, चाहे आप जिस भी क्लास में हो, टेंथ में हो, ट्वेल्थ में हो, ग्रेजुएशन में हो या फिर किसी भी एंट्रेंस या फिर कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो, सभी एग्ज़ाम के लिए और सभी क्लास के लिए ये urdu shayri है, ये Urdu grammar है। क्योंकि Urdu grammar के अंतर्गत ही तो urdu shayri आता है ना, तो Urdu grammar का एक हिस्सा है urdu shayri, और urdu shayri के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट हम लोग पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आप लोगों के हर एग्ज़ाम में पूछा जाता है, tenth, twelfth, graduation, entrance, competitive, कोई भी, मतलब हर एग्ज़ाम में ही। इसीलिए इंपॉर्टेंट समझते हुए मैं आप लोगों को पढ़ा रही हूँ और इसीलिए वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अंत तक देखिएगा बिना स्किप किए और हर एक पॉइंट को ध्यान से समझिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो को। और आप लोग स्टार्टिंग में ही आप लोगों से मैं रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि आप लोग वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और जितना ज़्यादा हो सके दूसरों तक शेयर कर दें, अपने पड़ोसी, अपने दोस्तों, आप लोगों के कॉन्टैक्ट में जितने लोग हैं चारों तरफ शेयर कर दें ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सकें। So now without any delay let's go to start. इसके पहले वाले वीडियो में मैं आप लोगों को ऑलरेडी urdu shayri के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट पढ़ा चुकी हूँ, जैसे कि Misra, शेर, radeef, qafia, ये हर एक चीज़ इसके पहले वाले वीडियो में बता चुकी हूँ। अगर वो वीडियो देखे हैं और हर एक पॉइंट को समझे हैं, then यहाँ पर आप लोग को एक परसेंट भी दिक्कत नहीं होने वाली है, एकदम बेहतरीन ढंग से ये टॉपिक समझ में आएगा। और अगर आप लोग इसका पहला वाला वीडियो नहीं देखे हैं, radeef, qafia, Misra, शेर वगैरह नहीं समझे हैं, तो भी कोई दिक्कत नहीं है, मैं फिर से बता दे रही हूँ, लेकिन डीपली अच्छे विस्तार से समझने के लिए आप लोग इसका पहला वाला वीडियो ज़रूर देखें। एक बार फिर से बता दे रही हूँ, Misra किसे कहते हैं। शेर का कोई भी एक लाइन Misra कहलाता है। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं बोर्ड पर मैं ढेर सारा शेर लिख दी हूँ। इस शेर का कोई भी एक सतर, कोई भी एक लाइन उठा लीजिए, ये एक लाइन उठा ली मैं, Misra कहलाएगा। बस यहाँ से लेकर यहाँ तक आप लोगों को देखना है, ये एक सेंटेंस है ना, तो इस एक लाइन को, इस एक सतर को क्या कहेंगे, Misra कहेंगे। उसी तरह इस शेर का कोई भी एक लाइन उठा लीजिए, ये Misra कहलाएगा, ये Misra कहलाएगा, ये एक लाइन Misra कहलाएगा। तो इस पूरे शेर में पहला Misra कौन है? ये है पहला Misra, ये है दूसरा Misra, ये है तीसरा Misra, ये है चौथा Misra, ये है पांचवा Misra, ये है छठा Misra. इस टोटल पूरे शेर में टोटल कितने मिसरे हैं? तो ध्यान दे, दो, दो चार, दो छः, दो आठ, दो दस, टोटल दस मिसरे हैं। और दो मिसरों से मिलकर एक शेर बनता है। शेर दो मिसरों से मिलकर बनता है। तो देखिए ये पहला मिसरा और ये दूसरा मिसरा, दोनों मिसरों को एक साथ इकट्ठे में क्या कहेंगे? शेर कहेंगे। तो समझिए कि ये हो गया पहला शेर। शेर जो है ना दो मिसरों से मिलकर बनता है, तो ये पहला मिसरा हो गया, ये हो गया दूसरा मिसरा। दो मिसरे हैं ना, तो इन दोनों मिसरों को इकट्ठे में एक साथ क्या कहेंगे? शेर कहेंगे। तो ये हो गया पहला शेर। तो इसी तरह यहाँ पर भी तो दो मिसरे हैं ना, तो इन दोनों मिसरों को एक साथ क्या कहेंगे? शेर कहेंगे। तो ये हो गया दूसरा शेर, ठीक है। दूसरा शेर का ये हो गया पहला मिसरा और ये हो गया दूसरा मिसरा। उसी तरह यहाँ पर भी दो मिसरे हैं तो ये तीसरा शेर कहलाएगा, ठीक है। और तीसरे शेर का ये हो गया पहला मिसरा और ये हो गया दूसरा मिसरा, मतलब पहला लाइन दूसरा लाइन, ठीक है। उसी तरह ये चौथा शेर है, इसका पहला मिसरा दूसरा मिसरा। उसी तरह ये पांचवा शेर है, यानी कि यहाँ पर टोटल पाँच शेर है और टोटल दस मिसरे हैं, ठीक है। यहाँ तक तो एक परसेंट भी आप लोगों को कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, क्योंकि ये आप लोगों को मैं इसके पहले वाले वीडियो में बता चुकी हूँ। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और समझते हैं आज के इस वीडियो में सबसे पहला टॉपिक matla को। matla किसे कहते हैं? देखिए मैं लिख दी हूँ, matla इस तरह से लिखा जाता है। ज़रा आप लोग मेरी बात को एकदम गौर से सुनिएगा। गज़ल या कसीदे का सबसे पहला शेर जो हम radeef और हम qafia होता है matla कहलाता है। कुछ समझ में आया? कुछ का समझ में आया होगा और कुछ का दिमाग से बाहर गया हो, कोई दिक्कत नहीं, हम लोग यहाँ पर डीपली एकदम विस्तार से समझते हैं। अभी मैं आप लोग को क्या बताई, गज़ल या फिर कसीदे का। गज़ल तो आप लोग जानते होंगे ना, गज़ल शेर व शायरी के अंदाज़ में लिखी जाती है जिसमें औरतों की या फिर औरतों से बातें की गई हों। और कसीदा भी मैं आप लोगों को बताई हूँ बहुत पहले कि बड़े या फिर अमीर आदमी की तारीफ़ शेर व शायरी के अंदाज़ में लिख कर कर देना, मतलब उस लिखे हुए को कहते हैं क्या, कसीदा, ठीक है। तो यहाँ पर मैं फ़िलहाल गज़ल और कसीदा नहीं पढ़ा रही हूँ आप लोगों को, यहाँ पर हम लोगों को matla समझना है। तो हम लोग matla को समझते हैं ना। अभी मैं आप लोगों को क्या बताई, गज़ल या कसीदे का सबसे पहला शेर, सबसे पहले शेर पर चले जाना है। ये गज़ल मैं लिखी हूँ और ये गज़ल किसके द्वारा लिखी गई है, याद रखिएगा मीर तकी मीर द्वारा लिखी गई है। देख सकते हैं मीर तखल्लुस है, मीर किसका तखल्लुस है, मीर तकी मीर का। यानी कि ये जो गज़ल लिखी गई थी मीर तकी मीर के द्वारा लिखी गई थी और उन्हीं की गज़ल को मैं यहाँ पर बोर्ड पर लिख दी हूँ, ठीक है। तो इसी गज़ल के पहले शेर पर चले जाइए आप लोग। गज़ल या कसीदे का पहला शेर जो हम radeef और हम qafia होता है क्या कहलाता है, matla कहलाता है। तो radeef qafia भी मैं आप लोगों को बता चुकी हूँ इसके पहले वाले वीडियो में, याद कीजिए क्या बताई थी। शेर के आखिर में बार बार आने वाले कलमा या फिर कलमात को radeef कहते हैं। समझते हैं हम लोग, मैं पढ़ रही हूँ और समझिएगा आप लोग, ध्यान दीजिएगा, गौर कीजिएगा, मैं इस पूरे गज़ल को पढ़ रही हूँ।
हस्ती अपनी हबाब किसी है, लास्ट में देखिए किसी है, ठीक है, और यह नुमाइश शराब किसी है, लास्ट में किसी है। हस्ती अपनी हबाब किसी है, यह नुमाइश शराब किसी है, नाजुकी उसकी लब की, नाजुकी उसके लब की क्या कहिए, पंखुड़ी एक गुलाब किसी है, लास्ट में किसी है। नोट करते जाइएगा पॉइंट जहाँ पर मैं ये टिक कर दी हूँ, मार्क कर दी हूँ, ठीक है। बार बार उसके दर पे जाता हूँ, बार बार उसके दर पे जाता हूँ, हालत अब इज़्तिराब किसी है, लास्ट में किसी है, ठीक है। मैं जो बोला कहा कि यह आवाज़ इसी खाने ख़राब किसी है, लास्ट में किसी है। मीर इन नीम बाज आँखों में सारी मस्ती शराब किसी है। लास्ट में आप लोग देख रहे हैं, लास्ट में ये एक ऐसा लफ्ज़ है किसी है जो बार बार रिपीट हो रहा है, बार बार रिपीट हो रहा है, यानी कि बार बार आ रहा है, यानी कि शेर के आखिर में बार बार आने वाले कलमा या फिर कलमात को क्या कहते हैं, radeef कहते हैं। तो यहाँ पर radeef क्या है, किसी है। ये जो किसी है ना, हर शेर के दूसरे वाले मिसरे में आप लोगों को देखने को मिल रहा है। इसमें भी किसी है, इसमें भी किसी है, हस्ती अपनी हबाब किसी है, या नुमाइश शराब किसी है, लास्ट में किसी है, नाजुकी उसकी लब की क्या कहिए, या पंखुड़ी गुलाब किसी है, लास्ट में किसी है, बार बार उसके दर पे जाता हूँ, हालत अब इज़्तिराब किसी है, लास्ट में क्या है, किसी है, किसी है, किसी है। यानी कि किसी क्या है, ये एक radeef है जो कि इस शेर के आखिर में बार बार रिपीट हो रहा है, बार बार आ रहा है। तो इस पूरे गज़ल में radeef क्या है, किसी है। इस पूरे गज़ल में radeef क्या है, किसी है, किसी है, किसी है। ये क्या है, एक radeef है जो कि बार बार रिपीट हो रहा है, ये लफ्ज़ बार बार रिपीट हो रहा है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं और मैं आप लोगों को बताई थी कि काफ़िया किसे कहते हैं। radeef के ठीक पहले आने वाले लफ्ज़ को काफ़िया कहते हैं। तो देखिए ये है radeef, ये भी क्या है, radeef, किसी है, ये ये भी radeef है, किसी है, ये जितना भी है किसी है, सारा का सारा radeef है। अब radeef के ठीक पहले चले आइए, radeef के ठीक पहले वाला लफ्ज़ कौन सा है, ये हबाब, यानी कि इसमें ये जो हबाब है ना, हबाब, ये क्या कहलाएगा, ये कहलाएगा काफ़िया। radeef के ठीक पहले चले आइए, शराब काफ़िया कहलाएगा। radeef के ठीक पहले चले आइए, गुलाब काफ़िया कहलाएगा। और ये भी मैं आप लोगों को बताई थी, radeef जो होता है ना, पहले शेर के दोनों मिसरे में होता है। देख सकते हैं आप लोग, ये पहला शेर है, ठीक है, ये पहला शेर है और पहले शेर के दोनों मिसरों में radeef है। पहला Misra ये है, इसमें भी radeef, दूसरा Misra ये है, इसमें भी radeef. लेकिन पहले शेर को छोड़कर बाकी जितने भी शेर होते हैं ना, उनके पहले वाले मिसरे में radeef नहीं होता, बल्कि दूसरे वाले मिसरे में radeef होता है। जैसा कि आप लोग दूसरा शेर देख सकते हैं, दूसरे शेर के पहले वाले मिसरे में radeef नहीं है, लास्ट में किसी है दिखाई दे रहा है, नहीं दिखाई दे रहा है, यानी कि पहले मिसरे में radeef नहीं है बल्कि दूसरे वाले मिसरे में radeef है, किसी है। उसी तरह तीसरा शेर आप लोग देख सकते हैं, तीसरे शेर के पहले वाले मिसरे में radeef देखने को नहीं मिल रहा है, बल्कि दूसरे मिसरे में है, ठीक है। तो उसी तरह काफ़िया भी होता है। देखिए पहले शेर के दोनों मिसरे में radeef है और पहले शेर के दोनों मिसरे में काफ़िया भी है। देख सकते हैं आप लोग, radeef के पहले जस्ट पहले क्या है, हबाब, radeef के जस्ट पहले क्या है? शराब, गुलाब, इज़्तिराब, ख़राब, शराब। मतलब ये जितने भी लफ्ज़ हैं जब इनको एक साथ पढ़ा जा रहा है, हबाब, शराब, गुलाब, इज़्तिराब, ख़राब, शराब, तो सभी का प्रोनाउंसिएशन जो तलफ़्फ़ुज़ है, आवाज़ एक जैसा है, तो इसी को तो कहेंगे काफ़िया। तो अब समझते हैं कि matla किसे कहते हैं। अब आप लोग को समझ में आ जाने वाला है। अगर इतना समझ में आ गया कि हाँ radeef qafia क्या है, तो matla आसानी से यूँ चुटकियों में समझ में आ जाएगा। बस मैं जो बोली थी उस पर एक बार फिर से गौर करें। गज़ल या फिर कसीदे का पहला शेर जो हम काफ़िया और हम radeef हो matla कहलाता है। तो देखिए इस गज़ल का पहला शेर ये है और पहला शेर जो है ये हम radeef भी है, यानी कि इस हम radeef का मतलब क्या, उस शेर के दोनों मिसरे में radeef होता हो, radeef पाया जाता हो। तो पहला जो शेर है इसके दोनों मिसरे में क्या radeef है? तो बेशक नो डाउट radeef दिख रहा है, radeef है। और हम qafia हो, यानी कि दोनों मिसरे में क्या हो, qafia हो। तो पहला शेर आप लोग देख सकते हैं, पहला शेर जो है ना ये हम radeef है, यानी कि दोनों मिसरे में क्या है, radeef है। और हम qafia भी है, यानी कि दोनों मिसरे में क्या है, qafia है। तो इस पहले शेर को क्या कहेंगे, matla कहेंगे, बस, और कोई दिमाग लगाना नहीं है आप लोगों को। पहला शेर जो हम radeef और हम qafia हो, यानी कि पहले शेर में qafia भी हो और radeef भी हो, दोनों रहना चाहिए, radeef भी रहना चाहिए और qafia भी रहना चाहिए। तो उस पहले शेर को क्या कहेंगे, matla कहेंगे। मैं चाहती तो सिर्फ आप लोगों को इतना बता सकती थी कि गज़ल और कसीदे का सबसे पहला शेर matla कहलाता है, बात ख़त्म हो जाती। लेकिन आगे चलकर आप लोग फंस जाते, क्योंकि टेंथ तक तो चलता है, मैट्रिक में अगर आप लोग सिर्फ इतना याद कर लेते हैं कि हाँ गज़ल और कसीदे का सबसे पहला शेर matla कहलाता है तो काम चल जाता। लेकिन अगले नेक्स्ट लेवल पर अगर आप लोग तैयारी कर रहे हैं, ट्वेल्थ में गए हैं, ग्रेजुएशन में गए हैं, तो फिर ये चीज़ आप लोग को आगे चलकर आप लोग फंस जाते हैं। इसीलिए इंपॉर्टेंट समझते हुए मैं आप लोग को इतना लंबा चौड़ा समझाई, और तब आप लोग, अब आप लोग नहीं भूल पाएंगे। मुझे यकीन है कि अब आप लोग नहीं भूल पाएंगे कि matla किसे कहते हैं। गज़ल या फिर कसीदे का सबसे पहला शेर जो हम radeef और हम qafia हो, यानी कि जिसमें radeef भी पाया जाता हो और qafia भी पाया जाता हो, दोनों चीज़ हो, तभी उसको क्या कहेंगे, matla कहेंगे। ठीक है, I hope आप लोग को समझ में आया होगा और आप लोग इस चीज़ को ज़िंदगी भर नहीं भूलेंगे। अब आप लोग को ये चीज़ ज़िंदगी भर याद रहेगा कि हाँ सबसे पहला शेर जिसमें radeef भी पाया जाता हो और qafia भी पाया जाता हो, क्या कहलाता है, matla कहलाता है, matla. ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला पॉइंट समझते हैं, husne matla किसे कहते हैं। जस्ट आप लोग दूसरे शेर में चले आइए। पहला शेर ये तो हो गया जो हम radeef और हम qafia हो matla कहलाता है, और गज़ल का दूसरा शेर जो वो भी हम radeef और हम qafia हो तो उसको कहेंगे husne matla. मतलब इस matla कहते हैं पहले वाले शेर को जो हम radeef और हम qafia हो, और husne matla कहते हैं दूसरे वाले शेर को। लेकिन ध्यान रहे दूसरा वाला शेर हम radeef और हम qafia होना चाहिए। देखिए दूसरा वाला शेर क्या हम radeef और हम qafia है, यानी कि दूसरे वाले शेर में क्या radeef पाया जा रहा है, तो नो डाउट है, radeef है, जी हाँ है radeef. और qafia क्या है, तो हाँ बेशक है, यहाँ पर गुलाब qafia दिख रहा है, बाब शराब गुलाब इज़्तिराब, ठीक है, ख़राब शराब। तो यहाँ पर दूसरे शेर में भी क्या है, radeef है और qafia है, यानी कि दूसरा शेर भी क्या है, हम radeef हैं और हम qafia हैं, इसीलिए दूसरे शेर को क्या कहेंगे, husne matla कहेंगे। तो ये पहला शेर हो गया matla और ये दूसरा शेर हो गया husne matla. ठीक है, अब समझते हैं maqta kise kahte hai. Maqta देख लीजिए, इस तरह से लिखा जाता है। Maqta कहते हैं आखिरी शेर को, गज़ल या फिर कसीदे का सबसे लास्ट वाला शेर जिसमें शायर अपना तखल्लुस इस्तेमाल करता है, उसको कहते हैं हम लोग makta. तो ये जो गज़ल मैं बोर्ड पर लिखी हूँ, जो कि पांच शेर का ये गज़ल है, और वैसे भी गज़ल जो है ना कम से कम पाँच शेर पर ही बेस्ड होता है, मतलब कम से कम गज़ल में पाँच शेर होना चाहिए, और ज़्यादा की तो कोई तादाद ही नहीं है, मतलब ज़्यादा में कितना भी हो सकता है, लेकिन कम से कम गज़ल में पाँच शेर रहना चाहिए। तो ये पाँच शेर की एक गज़ल है और इस गज़ल के लास्ट शेर में आप लोग देख सकते हैं क्या इस शेर, इस गज़ल के जो शायर हैं वो अपना तखल्लुस यूज़ किए हैं, यानी कि मीर तकी मीर का तखल्लुस है मीर। तो लास्ट वाले शेर में कहीं आप लोगों को मीर दिखाई दे रहा है लिखा हुआ? तो बेशक दिखाई दे रहा है यहाँ पर मीर, स्टार्टिंग में ही तो है मीर। मीर इन नीम बाज आँखों में सारी मस्ती शराब की सी है, यानी कि ये लास्ट लाइन है और इसमें जो है मीर तकी मीर अपना तखल्लुस मीर यूज़ किए हैं, इसीलिए इस लास्ट वाले शेर को, इस लास्ट वाले लाइन को आप लोग क्या कहेंगे, makta कहेंगे। तो makta kise kahte hai, लास्ट वाले शेर को जिसमें शायर हजरात अपना तखल्लुस यूज़ करते हैं। ठीक है, तखल्लुस, यहाँ पर मीर तकी मीर का तखल्लुस है मीर, वो अपना तखल्लुस यूज़ किए हैं। अब हम लोग समझते हैं कि Fard kise kahte hai. देखिए, matla और makta दोनों को छोड़कर बाकी जितने भी अशार होते हैं ना, उसको कहा जाता है Fard. ठीक है, यहाँ पर मैं लिख भी दे रही हूँ, matla और makta दोनों को छोड़कर, यानी कि पहले वाला शेर और आखिर वाला, पहला वाला और लास्ट वाला, दोनों शेर को छोड़कर बीच में जितने भी शेर मिलेंगे वो सभी के सभी शेर क्या कहलाएंगे, Fard कहलाएंगे। तो ये पांच शेर हैं, इसका पहला और लास्ट वाला छोड़ दीजिए, बीच में तीन शेर मिल रहे हैं ना, तीनों के तीनों शेर क्या कहलाएंगे, Fard कहलाएंगे। अब मान लीजिए कोई एक ऐसा गज़ल है जिसमें दस शेर हैं, इस गज़ल में तो पांच शेर था ना, कोई एक ऐसा गज़ल है जिसमें दस शेर हैं, टोटल दस, तो पहला वाला यानी कि matla और लास्ट वाला यानी कि makta, दोनों को छोड़कर बाकी बीच में जितने भी शेर होंगे ना वो क्या कहलाएंगे, वो Fard कहलाएंगे। तो I hope आप लोग को Fard भी समझ में आ गया होगा। ठीक है, अब एक लास्ट पॉइंट है shahe bait. Shahe bait को ना baitul gazal भी कहते हैं। क्या कहते हैं, baitul gazal. तो यहाँ पर आप लोग समझें कि baitul gazal या फिर shahe bait किसे कहते हैं। ये तो बहुत ज़्यादा आसान है।
गज़ल या फिर कसीदे का सबसे फेमस, सबसे मशहूर, सबसे अच्छा शेर शाह बैत या फिर baitul gazal कहलाता है। अब देखिए ये जो गज़ल है, इस गज़ल का सबसे आप लोगों को अच्छा शेर कौन सा लगा? मैं पढ़ी तो थी, आप लोग इसको पढ़ लें और आप लोगों को जो अच्छा लगा वो आप लोगों के हिसाब से शाह बैत हो जाएगा। लेकिन अगर देखा जाए तो इस गज़ल का शाह बैत जो है ना, वो है दूसरा शेर, नाजुकी उसकी लब की क्या कहिए, पंखुड़ी एक गुलाब की सी है। इस गज़ल का ये दूसरा शेर जो है ना, ये शाह बैत है, यानी कि baitul gazal है, मतलब सबसे मशहूर, सबसे फेमस, सबसे अच्छा शेर दूसरे शेर को माना गया है। इसीलिए दूसरा शेर क्या कहलाएगा? शाह बैत या फिर baitul gazal. यानी कि जितने भी इस गज़ल में जितने भी शेर हैं, सबसे अच्छा शेर, इन सभी शेर में से सबसे अच्छा शेर ये शेर है। क्योंकि इस शेर का मतलब ही तो आप लोगों को यूँ आसानी से समझ में आ जा रहा होगा ना, नाजुकी उसकी लब की क्या कही, यानी कि मीर तकी मीर अपने महबूब के होठों की जो नाजुकी है उसकी तुलना किससे किए हैं? पंखुड़ी ये गुलाब की सी है, यानी कि गुलाब की पंखुड़ी से तुलना की है अपने महबूब के होठों की को, ठीक है। इसी वजह से ये काफ़ी मशहूर और मतलब बहुत ही ज़्यादा फेमस ये शेर हो गया। तो इस गज़ल का शाह बैत या फिर baitul gazal कौन सा है? ये दूसरा शेर। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि matla किसे कहते हैं, husne matla किसे कहते हैं, maqta kise kahte hai, Fard kise kahte hai, शाह बैत या फिर baitul gazal किसे कहते हैं। अगर समझ में आया है तो आप लोग टेंशन फ्री हो जाइए, urdu shayri आप लोगों को एकदम आसानी से समझ में आ जाने वाला है। अब कुछ भी आप लोग urdu shayri में कुछ भी, कोई भी गज़ल कसीदा उठाकर पढ़ें, ये चीज़ आप लोगों को हर हर गज़ल और हर कसीदा में देखने को मिलेगी। अब आप लोगों के लिए urdu shayri आसान हो गया, हर एक चीज़ में आप लोगों को समझा दी, Misra, शेर, radeef, qafia, matla, makta, husne matla, हर एक चीज़। अब बचा ही क्या है, ठीक है। तो आप चाहे जिस भी क्लास में हो और जिस भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो, टेंशन फ्री हो जाइए, urdu shayri से आप लोग का क्वेश्चन नहीं छूटेगा। और जो भी urdu shayri में पॉइंट बचा हुआ है, जो भी टॉपिक बचा हुआ है, वो मैं आप लोग को धीरे धीरे करके कंप्लीट करा ही रही हूँ और बहुत जल्द कंप्लीट भी हो जाएगा। तो चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। जो कुछ भी मैं आप लोग को समझाई समझ में आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। देखिए जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझाती हूँ समझ में आता है तो वीडियो को लाइक कर दे, एक छोटी सी रिक्वेस्ट है। और जितना ज़्यादा हो सके दूसरों तक वीडियो को पहुँचाने की कोशिश करें, चारों तरफ शेयर कर दे फटाफट, ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके। और साथ में अगर आप लोग चैनल पर नए नए आए हुए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं ना, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। और आप लोग को पता होगा उर्दू के इस तरह के ज़बरदस्त कंटेंट और ट्रिक मैं हमेशा लेकर आती ही रहती हूँ, तो वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखना पड़ता है, तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। चलिए आज के इस वीडियो को फटाफट एंड करते हैं। और अगर आप लोग स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत ही नहीं है, ले सकते हैं, लेकिन इसमें स्क्रीनशॉट लेने वाली कोई बात ही नहीं है, ठीक है। तो चलिए इसी के साथ मैं आप सभी लोगों से विदा लेती हूँ। बाय बाय, टेक केयर। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।